नमस्कार दोस्तों, मैं दीपा एक बार फिर से वेलकम करती हूँ एक और नए वीडियो पर। दोस्तों, आज है फरवरी की नौ तारीख और हमारे जो परमानेंट फूलों वाले पौधे होते हैं गर्मियों के सीज़न की तो इन पर हमें अभी कुछ काम करने हैं जो बहुत इम्पोर्टेंट काम है। हमें ये काम ज़रूर अभी अभी के टाइम पर कर लेने हैं, क्योंकि दोस्तों ये जो फूलों वाले पौधे होते हैं इनका समय अभी आ रहे हैं फ्लावरिंग करने की। तो इस टाइम तीन ऐसे इम्पोर्टेंट काम है जो अब अभी आपको करने ही करने हैं। पहला जो है वो है repotting का और pruning का, उसके बाद खाद वगैरह डालने की। अगर ये काम अभी आप समय से कर लेते हो तो आपकी पौधे की ग्रोथ जो है बहुत अच्छी होगी, इस पर बहुत सारी फ्लावरिंग भी होगी और उसके साथ साथ इसकी जो ड्रेनेज सिस्टम है वो भी अच्छी रहती है। बारिश के दिनों में पॉट के अंदर जो पानी रुक जाती है वो भी नहीं रुकेगी, क्योंकि एक बार repotting आप कर लेते हो तो इसकी ड्रेनेज सिस्टम भी अच्छी हो जाती है उसके साथ साथ। तो दोस्तों इसीलिए आज मैं मेरी जो Allamanda के पौधे हैं, मेरे पास तीन Allamanda के पौधे हैं, उनकी आज मैं repotting, pruning और उसके साथ साथ खाद भी डालने वाली हूँ। हर एक चीज़ आपके साथ शेयर करूँगी वीडियो में। तो दोस्तों वीडियो देखते देखते अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो पहले मैं मेरी जो Allamanda के पौधे हैं उनको मैं इकट्ठे ला रही हूँ। तो तीन Allamanda के पौधे हैं और दो तो मैंने ख़रीदी है और एक को मैंने कटिंग से ग्रो किया था। ये जो छोटी वाली है इसको मैंने कटिंग से पिछले साल ग्रो किया था। तो यहाँ पर आप कंडीशन देख रहे हो, सारे पौधों की बहुत ही हालत ख़राब है इनकी, लेकिन नए नए जो ब्रांचेस है वो अभी आना शुरू हो चुके हैं। तो इसीलिए अभी जो टाइम है वो बेस्ट टाइम है पौधे की आपको repotting करना, pruning करना। तो यहाँ पर देखिए जितनी भी सूखी हुई ब्रांचेस है उनको मैं इस तरह से प्रून कर रही हूँ। ये देखिए बहुत सारी ब्रांच जो है ख़राब हो चुकी है इस तरह से देखिए। और प्रून करते समय बहुत ही देखकर प्रून करनी है, क्योंकि कई बार हम प्रून करते समय जो अच्छी वाली ब्रांच है उनको भी कट कर देते हैं, तो इसीलिए अच्छी तरह से देखकर प्रून करने हैं और बहुत ही संभाल कर कहीं मुझसे जो अच्छी वाली ब्रांच ना कट हो जाए। तो इस तरह से देखिए तीनों पौधे की मुझे pruning जो है वो कर देनी है। ये देखिए इसकी भी ऊपर वाली जगह जो है ख़राब हो चुके हैं, तो इसके लिए बहुत जल्दी से इनको प्रून करके खाद वगैरह दे देनी है, नहीं तो पौधे की हालत और भी ख़राब हो जाएगी। और आप देख रहे हो पॉट के अंदर कितने सारे वीड्स भी उगाए हैं, उनको भी मुझे साफ़ करने हैं। तो यहाँ पर pruning का जो काम है वो मैंने ख़त्म कर लिए है। तीनों पौधे की मैंने pruning कर दी है अच्छी तरह से और अभी समय है repotting का, तो मुझे पहले पौधों को निकालने हैं। तो यहाँ पर दोस्तों देखिए मैं मुझसे जो है एक ब्रांच टूट ही गई, लेकिन मैं इस कटिंग को अभी अलग से लगा दूंगी। तो अभी मुझे पौधे को निकालने हैं क्योंकि मुझे इसको रिपोर्ट करने हैं। तो दोस्तों जब भी इस तरह के बड़े से पॉट से आपको पौधे को निकालने हैं तो उससे जो है दो एक दो दिन पहले ही आप अच्छी तरह से इस पर पानी दे दें ताकि मिट्टी जो है वो सॉफ्ट रहे।
अगर मिट्टी सॉफ्ट होते हैं तो पौधे निकल जाते हैं आसानी से। यहाँ पर देखिए, हालाँकि मुझे थोड़ी सी प्रेशर भी देनी पड़ी, लेकिन मिट्टी सॉफ्ट होने के कारण से अच्छी तरह से निकल चुके हैं। अगर मिट्टी बहुत ज़्यादा ड्राई रहती है तो निकलने में बहुत परेशानी होती है। और ये जो पौधा है इसको निकलने में मुझे परेशानी हुई थोड़ी सी, क्योंकि दोस्तों इसकी जो रूट है, रूट्स है वो बाउंड हो चुके हैं इसीलिए। और ये जो पौधा है दोस्तों इसको मैं रिपोर्ट नहीं करूँगी, इसको रिपोर्ट करने की ज़रूरत नहीं है। इसकी जो वीड्स वगैरह है उनको मैं अच्छी तरह से साफ़ कर दूँगी और इसकी मिट्टी के अंदर मैं ऊपर से ही खाद वगैरह डाल दूँगी तो ही काफ़ी है। और अभी इसकी जो रूट्स है उसको मुझे प्रून करने हैं। ये देखिए इसकी रूट्स किस तरह से बाउंड हो चुके हैं, तो इस तरह से मैं रूट को अभी प्रून कर दूँगी। तो इस तरह से देखिए जो नीचे वाले रूट्स है उनको मैं अलग कर रही हूँ और साइड से भी मैं काट दूँगी। तो इस तरह से करने से जो नए नए रूट्स है वो निकल के आएगी और इस तरह से आप आसानी से प्रून कर सकते हो। इससे पौधे पर कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, बहुत आराम से आप ये काम कर सकते हो। ये देखिए मैंने प्रून कर दिए हैं, बहुत जल्दी जल्दी ये काम मैंने कर दिए हैं। और अभी इसी मिट्टी को मैं फिर से साफ़ कर दूंगी और इस पौधे को अभी मैं प्रून करने वाली हूँ इसकी रूट्स को। तो इसकी भी नीचे वाली जो जड़ें हैं उनको मैंने काट दिए हैं और साइड से भी कुछ मैंने कम कर दिए हैं। ये इस तरह से देखिए साइड से भी मैंने कट कर दिए हैं। और इस तरह से करने से दोस्तों पौधे पर कोई भी प्रॉब्लम नहीं होते हैं, पौधे की ग्रोथ बहुत अच्छी होती है और दोबारा से आप वही पॉट के अंदर भी लगा सकते हो पौधे को। तो इस तरह से देखिए इसको मैंने प्रून कर दिए हैं। तो दोस्तों अभी इस मिट्टी को मुझे करने हैं साफ़, इसकी इसमें जो रूट्स वगैरह है, वीड्स है, उनको हटा दूंगी और मिट्टी को अच्छी तरह से साफ़ कर लूँगी, क्योंकि मैं वही वाली मिट्टी जो है दोबारा से यूज़ करने वाली हूँ। ये देखिए, तो यहाँ पर आप चाहो तो नए वाली मिट्टी भी इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन मैं वही मिट्टी को यहाँ पर दोबारा से इस्तेमाल करूँगी। तो यहाँ पर देखिए अच्छी तरह से मैंने मिट्टी को साफ़ कर लिए हैं, जितने भी वीड्स वगैरह थे, रूट्स थे, सारे को मैंने हटा दिए हैं अच्छी तरह से। उसके साथ अभी मैं मिला रही हूँ वर्मी कॉम्पोस्ट। आप यहाँ पर गोबर के खाद का भी इस्तेमाल कर सकते हो। और उसके साथ मैं एक मुट्ठी यहाँ पर मिला रही हूँ नीम की खली। ये देखिए नीम की खली मैंने मिला दिए हैं। बस इतना सा ही fertilizer अभी मैं यूज़ करूँगी और बाद में जो मैं लिक्विड fertilizer होते हैं, सरसों खली का लिक्विड है, वो मैं डालती रहूँगी। तो अच्छी तरह से मिट्टी को मैं, मैं मैंने मिक्स कर दिए हैं और अभी बस repotting कर देने हैं इस तरह से। ये देखिए तो आप भी दोस्तों जल्दी जल्दी से ये काम निपटा ले अभी के टाइम पर। अगर अभी आप ये काम कर लेते हो तो पौधे की ग्रोथ आप देखिएगा कितनी अच्छी होती है। और, और फूल जब खिलेगी तो फूल की क्वांटिटी भी बहुत ज़्यादा होगी, ढेरों फूल खिलेंगे। तो बस इस तरह से रिपोर्ट कर देने हैं और टाइम से लिक्विड fertilizer मैं देती रहूँगी। और दोस्तों ये जो repotting का काम है वो मैं शाम के टाइम कर रही हूँ, आप भी कोशिश करिएगा शाम के टाइम करने की, क्योंकि यहाँ पर हमने रूट्स की pruning करी है। तो शाम के वक्त अगर ये काम करते हैं तो शाम के वक्त रात को पौधे को थोड़ा सा आराम मिलते हैं, तो इसीलिए आप ये काम जो है शाम के वक्त करने की ही कोशिश करिए। और दोस्तों ये जो पॉट है छोटे वाले पॉट, इसके अंदर देखिए ऊपर से मैंने थोड़ी सी वर्मी कॉम्पोस्ट दे दिए हैं और थोड़ा सा मैंने नीम की खली दे दिए हैं, बस उतना ही काफ़ी है। तो दोस्तों ये ज़रूरी काम मैंने निपटा दिए हैं और अभी पॉट को रख दूंगी उसकी जगह पर, क्योंकि अभी जो धूप निकलेगी फिर फरवरी की जो धूप है वो बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं है, तो अभी मैं इनको ऐसी जगह पर रख सकती हूँ, धूप पे मिलेगी तो प्रॉब्लम नहीं होगी। लेकिन अगर आप repotting बाद में करते हो, मार्च में करते हो जब धूप बहुत तेज़ होती है, तब आप repotting के बाद हफ्ते दस दिन के लिए इनको छाया वाली जगह पर रख दे, शेडी एरिया पर रख दे, तो पौधे के लिए अच्छी होगी। नहीं तो कई बार पौधे जो है स्ट्रेस में चले जाते हैं। तो अभी कर दूंगी साफ़ सफाई जगह की। तो दोस्तों मैंने तो मेरा एक बहुत इंपॉर्टेंट काम को निपटा दिए हैं, आप भी ज़रूर ये काम अभी के टाइम पर कर ले, जितना जल्दी करोगे उतना ही रिजल्ट आपको अच्छा मिलेगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही शेयर करना था। मिलते हैं और एक वीडियो पर और एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।